हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बौद्ध धर्म के बारे में चर्चा करेंगे। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक महात्मा बुद्ध, जिनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, का जन्म पाँच ईस्वी पूर्व में नेपाल की तराई में स्थित कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक ग्राम, जिनको वर्तमान में रुमिनदेई के नाम से जाना जाता है, में शाक्य क्षत्रिय कुल में हुआ। कपिल वस्तु की पहचान सिद्धार्थ नगर के पिपरवा से की जाती है। कुछ विद्वानों के अनुसार कपिल वस्तु की पहचान नेपाल की तराई में स्थित आधुनिक तिलोरा कोट से करते हैं। सिद्धार्थ का गोत्र गौतम था, अतः उन्हें गौतम भी कहा गया है। सिद्धार्थ अर्थात महात्मा बुद्ध के पिता शुद्धोधन शाक्य कुल के मुखिया थे। शाक्य अपने आप को इक्ष्वाकु वंशीय क्षत्रिय मानते थे। महात्मा बुद्ध की माता का नाम महामाया था, जो कि कोलीय वंश की राजकन्या थी। इनकी माता का देहांत बुद्ध के जन्म के सातवें दिन हो गया था। अतः महात्मा बुद्ध का पालन पोषण उनकी मौसी प्रजापति गौतमी के द्वारा किया गया। दो विद्वान कालदेवल व कौंडिन्य ने भविष्यवाणी की कि सिद्धार्थ चक्रवर्ती राजा या फिर संन्यासी बनेगा। बाल्यकाल से ही सिद्धार्थ की आध्यात्मिक रुचि के कारण 16 वर्ष की आयु में उनका विवाह शाक्य कुल या कोलीय गणराज्य की कन्या यशोधरा से कर दिया गया, जिसका बौद्ध ग्रंथों में बिंबा, गोपा, भद्दकचना नाम भी मिलता है। 28 वर्ष में सिद्धार्थ को यशोधरा से राहुल नामक पुत्र की प्राप्ति हुई, लेकिन सांसारिक दुखों से द्रवित होकर उन्होंने 29 वर्ष में गृह त्याग कर दिया। इस गृह त्याग को बौद्ध मतावलंबी महाभिनिष्क्रमण कहते हैं। सिद्धार्थ ने अपने घोड़े कंथक व सारथी छंदक को लेकर गृह त्याग किया।
महात्मा बुद्ध के गृह त्याग की घटना या उनके मन में वैराग्य उत्पन्न करने वाले चार दृश्य जिनके बारे में हम देखते हैं। पहला दृश्य जर्जर शरीर वाला वृद्ध व्यक्ति, दूसरा दृश्य रोगी व्यक्ति, तीसरा दृश्य मृत व्यक्ति और चौथा दृश्य प्रसन्न मुद्रा में संन्यासी। तो सांसारिक जीवन में जी रहे व्यक्ति जो दुखी थे, लेकिन संन्यासी जीवन जी रहा व्यक्ति प्रसन्न मुद्रा में था, तो ये देखकर उसको वैराग्य उत्पन्न हो गया और उन्होंने गृह त्याग कर दिया। गृह त्याग के पश्चात सिद्धार्थ ने अनोमा नदी के किनारे सिर मुंडवा कर भिक्षुओं के वस्त्र धारण किए। गृह त्याग के पश्चात उनके प्रथम गुरु गुरु वैशाली के समीप आलार कालाम नामक संन्यासी थे, जो सांख्य दर्शन के आचार्य थे। इसी कारण बौद्ध धर्म पर सांख्य दर्शन का प्रभाव देखने को मिलता है। आलार कालाम के बाद राजगृह के रुद्रक या उद्रक रामपुत सिद्धार्थ के गुरु बने, किंतु सिद्धार्थ संतुष्ट नहीं हुए। रुद्रक ने नैव संज्ञा ना संज्ञायतन नामक योग का उपदेश दिया। उसके पश्चात वे उरुवेला, जिसको बोध गया के नाम से जाना जाता है, गए, जहां उन्हें कौंडिन्य व अन्य चार ब्राह्मण साधक मिले। सिद्धार्थ ने कठोर साधना छोड़कर निरंजना नदी के किनारे सुजाता के हाथों में भोजन ग्रहण किया। पैंतीस वर्ष की आयु में उरुवेला में एक वटवृक्ष के नीचे समाधि की अवस्था में उनचासवें दिन वैशाख पूर्णिमा की रात निरंजना, जिसका दूसरा नाम पुनपुन भी था, नदी के तट पर सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई। ज्ञान प्राप्ति की इस घटना को संबोधि कहा जाता है। ज्ञान प्राप्ति की घटना के दो दिन बाद ही सिद्धार्थ तथागत हो गए। वह गौतम बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुए। उरुवेला से महात्मा बुद्ध वाराणसी के पास स्थित सारनाथ आए। वह यहाँ के ऋषिपत्तनम जिसका वर्तमान नाम उषावदन, व मृगदाव आश्रम में पाँच ब्राह्मण सन्यासियों को पाली भाषा में प्रथम उपदेश दिया। ये पाँच शिष्य थे आंज, कौंडिन्य, असजीवप, महानाम, भद्दिय। उनका प्रथम उपदेश धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। यहीं सारनाथ में बुद्ध ने बौद्ध संघ की स्थापना कर बौद्ध संघ में प्रवेश आरंभ कर दिया। महात्मा बुद्ध ने अपने जीवन के सर्वाधिक उपदेश कौशल की राजधानी श्रावस्ती में दिए। उन्होंने मगध को अपना प्रचार केंद्र बनाया। महात्मा बुद्ध ने तपस्सु एवं भल्ली नामक दो बंजारों, जो कि शूद्र थे, को गया में बौद्ध धर्म का सर्वप्रथम अनुयायी बनाया। बुद्ध ने बनारस के यश नामक श्रेष्ठी को भी संघ का सदस्य बनाया। बुद्ध के प्रधान शिष्य उपाली व सर्वाधिक प्रिय शिष्य आनंद थे। बुद्ध ने चुंद नामक लुहार के घर पावापुरी में भोजन, जो कि शुक्र मार्दव था, ग्रहण किया, जिससे वे उदर विकार अर्थात पेचिश से पीड़ित हो गए और बीमार, बीमारी की अवस्था में ही कुशीनगर आए। महात्मा बुद्ध ने कुशीनारा में भिक्षुओं को अंतिम उपदेश देते हुए कहा कि सभी संस्कार वे धर्मा अर्थात नष्ट होने वाले हैं, इसलिए प्रमाद से रहित होकर अपना अपना कल्याण करो। ये महात्मा बुद्ध के अंतिम उपदेश थे। इनका निधन चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में 80 वर्ष की आयु में हिरण्यवती नदी के तट पर कुशीनारा में हुआ। इनके निधन को महापरिनिर्वाण के नाम से जाना जाता है। विद्वान कुशीनगर को देवरिया या कसिया गाँव मानते हैं। मृत्यु से पूर्व महात्मा बुद्ध ने कुशीनारा में परिव्राजक सुबच अच्छा सुबद्ध को अपना अंतिम उपदेश दिया। महापरिनिर्वाण के बाद बुद्ध के अवशेषों को निम्न आठ लोगों ने आठ भागों में विभाजित किया। वह उन पर आठ स्तूप बनाए, जिनमें मगध के नरेश अजातशत्रु, वैशाली के लिच्छवी, कपिल वस्तु के शाक्य, अल्पकल्प के बुल्ली, रामग्राम के कोलिय, वेदद्वीप के ब्राह्मण, पावा कुशीनगर के मल्ल, पिप्पलवन के मौर्य। बुद्ध काल में शिवी सूती कपड़ों के लिए, गांधार ऊनी कपड़ों के लिए वह वाराणसी रेशमी कपड़ों के लिए प्रसिद्ध था। महात्मा बुद्ध के समय के शासक जो महात्मा बुद्ध के अनुयायी थे, मगध के शासक बिंबिसार और उसके पुत्र अजातशत्रु, कौशल का शासक प्रसेनजीत, वत्स राज्य का शासक उदयन, अवंती का शासक महाकच्चायन, शाक्य राजा भद्रिक और सूरसेन का शासक अवंती पुत्र, ये महात्मा बुद्ध के अनुयायी रहे हैं। बिंबिसार ने राजगृह में वेलुवन नामक विहार बनवाया। अनाथ पिंडक ने श्रावस्ती में बुद्ध के लिए जेतवन विहार का निर्माण करवाया। अनाथ पिंडक ने 18 करोड़ स्वर्ण मुद्राओं में जेतवन विहार को जेत राजकुमार से खरीदा था। कौशल नरेश प्रसेनजित ने भी बौद्ध संघ के लिए श्रावस्ती में पुब्बाराम या पूर्वाराम नामक विहार बनवाया। इसके लिए अंग में श्रेष्ठ की पुत्री विशाखा ने धन दिया था। बौद्ध धर्म का सर्वाधिक प्रचार कौशल राज्य में हुआ। कौशल में ही बुद्ध के सर्वाधिक अनुयायी बने तथा कौशल की राजधानी श्रावस्ती में ही बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए तथा श्रावस्ती में ही सर्वाधिक वर्षा काल व्यतीत किया। कपिल वस्तु भी कौशल राज्य के अधीन था। अंगुलीमाल नामक डाकू को बुद्ध ने श्रावस्ती कौशल में ही बौद्ध धर्म दीक्षित किया। धन्यवाद।